नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप सलूजा kundli tv के दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा साउथ वेस्ट फेसिंग दुकान के बारे में। साउथ वेस्ट फेसिंग दुकान मतलब कि समझिए ये आपकी दुकान है, तो दिशाएं मध्य में ना होकर कोने पर है, जैसे उत्तर इस कोने पर है, पूर्व इस कोने पर है, दक्षिण यहाँ है, पश्चिम यहाँ है, तो और साउथ वेस्ट ही हो गया। तो आपकी दुकान का फेस जो है इधर हो, हिंदी में उसे नैऋत्य कोण कहते हैं। तो इस दुकान का वास्तु कैसे करना चाहिए दोस्तों? सबसे पहले हम दुकान में फर्नीचर बनाने के पहले हमें चाहिए कि हम देखें कि दुकान वास्तु अनुकूल बनी है कि नहीं, वास्तु हिसाब से दुकान सही है कि नहीं है। तो देखिए कि दुकान का चारों दिशा जो दीवारें जो है सीधी हैं, कोई दीवार तिरछी तो नहीं है इस तरीके से, या इधर की या ऐसे, या कोई इसका कोना बढ़ा हुआ या कोई कोना घटा हुआ, यानी दुकान का शेप क्या है। तो साउथ वेस्ट फेसिंग दुकान में आप देखिए कि यदि ये दीवार जो है नॉर्थ वेस्ट वाली, यदि इस तरीके से तिरछी बढ़ती है तो कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्थ की ओर बढ़ती है, इस कोने से इस तरह बढ़ती है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये वास्तु अनुकूल रहेगी। या नॉर्थ ईस्ट साइड में ये दुक-, दीवार दुकान की बाय the वे ऐसा तिरछी आती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। या दुकान में इधर का कोई हिस्सा ऐसा बढ़ जाता है ऐसा तो भी कोई ठीक है, या यूँ कोई हिस्सा बढ़ जाता है तो भी ठीक है। पर इसी दीवार का यदि ये हिस्सा यूँ बढ़ जाए इधर की ओर और ऐसे हो जाए, दीवारें बढ़ गई, ये कोना, ये दीवार तिरछी हो गई, तो ये बहुत अशुभ है। इसी प्रकार ये दीवार ऐसे बढ़ जाती है तो भी अशुभ है। ये दीवार यूँ बढ़े या यूँ तिरछी बढ़े, दोनों अशुभ है। इसका कोई कोना बढ़े तो भी गलत है, इधर बढ़े इधर बढ़े कहीं भी बढ़े। ये दीवार तो फ्रंट है शायद सीधी होगी, शटर होगा तो, पर कभी ये भी तिरछी तो गलत है। तो यदि कोई दीवार तिरछी है या कोई कोना से इधर बढ़ गया तो ये भी गलत है। उस केस में आपको चाहिए कि आप अंदर से दीवार, यानी ये दीवार बाय the उदाहरण के लिए तिरछी है, तो आप ईंट की एक दीवार अंदर बनाकर इस दीवार को सीधा कर दिए, दुकान अंदर से सीधी होना चाहिए, वो हिस्सा बाहर रह गया। अब आपका उसका कोई लिंक पक्की मतलब कोई सुराख नहीं है ऐसा दीवार, आप कुछ उसका उपयोग तो कर ही नहीं सकते, यानी ज़मीन से छत तक दीवार बनानी है आपको, इधर हो या कहीं पे भी जहाँ तिरछापन है उसको आपको सीधा करना, अंदर दीवार बना के, ब्रिक्स की दीवार बना के, पर्दा टांग के नहीं, कोई और की चीज़ का उपयोग नहीं करना है। दूसरा, जब आजकल बिल्डिंगें बनती हैं तो आजकल बड़े बड़े कॉलम होते हैं, कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है, कॉलम बड़े बड़े होते हैं, तो दुकान में कई बार कॉलम आ जाता है। जैसे ये मैंने ब्लैक कलर से जो शो किया कॉलम है ये, तो कॉलम यहाँ भी आ सकता है, कॉलम यहाँ भी आ सकता है, और भी कहीं आ सकता है, पर इस, इस केस में साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप में जहाँ नॉर्थ लिखा है ये कोना, इस कोने का कॉलम ये, ये कट जो है अशुभ होता है। ये कट में कोई दिक्कत नहीं है, कोई ये इससे दुकान कट गई अंदर से, हमें दुकान अंदर से रेक्टेंगुलर करनी होती है। तो ये कोना जो है ये कट आया तो इस, इस दोष को दूर करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण दोष है ये। तो इस दीवार को यहाँ से यहाँ तक यानी ईंट की दीवार बनाकर ऐसी दीवार बना कि ये जो कॉलम है उस दीवार में मर्ज हो जाए, यानी आपकी दीवार अब यहाँ, दुकान यहाँ से स्टार्ट हो गई, यहाँ से या ये हिस्सा चला गया। तो ये देखिएगा आप। इसके बाद आप देखिए तीसरी चीज़, दुकान का फ्लोर, क्योंकि कई बार दुकान में पानी की निकासी को सफाई करें तो पानी निकल जाए तो स्लोप दे देते हैं। तो साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप में देखिए कि स्लोप आगे की तरफ तो नहीं दिया हुआ है, यदि आगे स्लोप दिया तो ये बहुत बड़ा वास्तु दोष है। तो उस केस में आपको चाहिए कि आप इसका फर्श उखड़ा के इसके, इसका समतल इसको कराएं। तो दुकान का फ्लोर समतल होना चाहिए, पर आगे जा रहा है, ढलान आ रहा है, तो उसको आपको फर्श उखड़ा कर या किसी तरीके से उसको समतल करना है। इसके बाद आप देखिए आपकी दुकान के बाहर पोर्च है, ओटला है, ओटला या पोर्च है, दो फीट चार फीट दस फीट जितना भी आगे हो, वो यदि इससे नीचा है, जनरली क्या होता है ये शटर लग गया उसके बाद ओटला है या पोर्च है तो चार छः इंच नीचा होता है कई बार, ऐसा कुछ है तो उसको भी आपको उसका फ्लोर लेवल इस दुकान के फ्लोर लेवल के बराबर करना है। तो ये आप कर लेते हैं तो ये समझिए कि इससे अब आपकी दुकान वास्तुनुकूल हो गई। अब इस ऐसी वास्तुनुकूल दुकान पर किसी प्रकार का भी काम करें, मिठाई की दुकान डालें, कपड़े की दुकान डालें, रेडीमेड की दुकान करें, हार्डवेयर की करें, प्लम्बिंग के सामान की करें, आ, आ, साड़ी इत्यादि इसकी, यानी कि मेडिसिन की दुकान, किसी भी चीज़ की दुकान आप लगाना चाहते हैं तो आप ऐसी साउथ वेस्टर्न शॉप में ये देख के चेक करके ये सब ठीक करके आप करिए, आपको सफलता मिलेगी, ये तय बात है। इसके बाद अब आप आते हैं कि आपको इसमें टॉयलेट बनाना है, दुकान है, टॉयलेट बनाना है तो आप टॉयलेट यहाँ बना सकते हैं इस कोने पर। पर ध्यान रहे यहाँ टॉयलेट बनाते वक्त कि इस टॉयलेट का फ्लोर लेवल भी आपकी दुकान के फ्लोर लेवल के बराबर होना चाहिए। टॉयलेट का पानी दुकान में ना आए तो दुकान दरवाजे पर, टॉयलेट के दरवाजे पर दो इंच का राइजर लगा दीजिए, पट्टी लगा दीजिए ताकि पानी बह के बाहर ना आए। यदि आप यहाँ पर बेसमेंट बनाना चाहते हैं तो इस केस में साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप में आप बेसमेंट बैक साइड में बना सकते हैं, आगे नहीं बना सकते। इसके तीन हिस्से करिए आप इस दीवार के, दो हिस्से एक हिस्सा छोड़ के इतने हिस्से में आप बेसमेंट बना सकते हैं, इधर नहीं बना सकते आप। यदि आप लंबाई में बेसमेंट बनाना चाहते हैं तो फिर आप इधर का हिस्सा छोड़िए, ये वाला ये हिस्सा छोड़ के इसके तीन हिस्से करिए, ये हिस्सा छोड़ के आप इतने हिस्से में बेसमेंट बना सकते हैं। यदि आप मेजनाइन फ्लोर बनाना चाहते हैं दुकान में कि सामान ज़्यादा रखना, दो छत्ती से कहते हैं, तो वो दो छत्ती जो है इस केस में साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप में आगे की ओर बनेगी। यानी आप इसके फिर तीन हिस्से करिए, पीछे का हिस्सा छोड़ दीजिएगा ये वाला, ये हिस्सा छोड़ के इतने हिस्से में आप मेजनाइन बना सकते हैं। और लंबाई में बनाना है तो आप फिर इस हिस्से को छोड़ दीजिए, इसके तीन हिस्से के इस हिस्से को छोड़ दीजिए, इस हिस्से में मेजनाइन फ्लोर बना सकते हैं, इस हिस्से में पीछे की तरफ यहाँ बना सकते हैं। यदि पूजा का स्थान, तो पूजा का स्थान आप यहाँ रख सकते हैं, पूजा का स्थान यहाँ रख सकते हैं। दुकान में कई बार मिरर की ज़रूरत पड़ती है तो आप अपनी आवश्यकता अनुसार मिरर कहीं पर भी लगा सकते हैं, जो आपकी आवश्यकता और दुकान की के लिए ज़रूरी है। तो मिरर के लिए कोई चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग कहते हैं कि मिरर इस दिशा में लगाने से वास्तु दोष आता है, इस दिशा में मत, कोई पर्टिकुलर दिशा के लिए बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आजकल फ्लोरिंग इतने अच्छे होते हैं, रेक्टिफाइड टाइल्स लग रही हैं, इतनी चमक होती है कि वो मिरर का ही काम कर रहे हैं। इसके अलावा आपका जब दुकान में कभी टीवी होता है, टीवी बंद वो भी मिरर का काम कर रहा है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। काउंटर, कैश काउंटर कहाँ रहेगा, दुकान का काउंटर। एक ख़ास बात ध्यान रखना कि साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप में ग्राहक यदि अंदर आए तो वो इस, इस दिशा से आए, ये दरवाज़ा है, इधर से नहीं आए। यहाँ आप अन्य काउंटर से रखिए, यूँ लगा दीजिए काउंटर, तो ग्राहक यहाँ से अंदर आ गया। यहाँ यूँ लगा दीजिए काउंटर। और यदि आप चाहते हैं कि शटर में दुकान ग्राहक अंदर ही ना आए तो आप सीधा काउंटर लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ग्राहक बाहर रहेगा, आप यहाँ खड़े रहेंगे। तो पर यदि ग्राहक को अंदर आना तो यहाँ से अंदर आइए, ध्यान रखिएगा आप। मालिक और स्टाफ कहाँ बैठे, तो कोई जब आपकी दुकान वास्तु अनुकूल बनी हुई है तो मालिक कहीं पे बैठे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, स्टाफ जहाँ बैठे जो आपकी सुविधा उसके हिसाब से आप बैठिए, जो आपको लगता है कन्वीनियंट लगता है उसके हिसाब से कहीं भी बैठिए आप। कैश काउंटर ऐसा रहे कि कैश में कि आपका गल्ला या तो इधर की ओर खुले या इधर की ओर खुले, ज़्यादा बेहतर होगा। दुकान में यदि आपको कलर कराना है अंदर तो आप दुकान दीवारों का जो कलर है वो हल्का क्रीम, ऑफ वाइट ऐसा लाइट कलर करिए। खास करके दरवाजे के सामने की ये दीवार को ब्लू ब्लैक ग्रे कलर मत करिएगा, इधर छत वाइट रखिएगा। दुकान का जो बोर्ड है तो बोर्ड जो है उसमें रेड कलर, जो नाम है आपकी दुकान का, रेड कलर प्रोमिनेंट रखिए, उससे आपकी दुकान की प्रसिद्धि बढ़ेगी। थोड़ा बहुत एटी ट्वेंटी के हिसाब से रेड कलर एटी परसेंट हो जाए नाम का, छोटे अक्षर में कोई लिखना हो एड्रेस वेड्रेस, तो ब्लैक ब्लू का उपयोग कर सकते हैं आप चाहें तो। इस, इसके अलावा आपको दुकान में कहीं इन्वर्टर रखना है तो आप इस हिस्से को छोड़ के, इस हिस्से को छोड़ के इन्वर्टर कहीं भी रख सकते हैं जहाँ आपकी सुविधा हो, या आपको लगता है कि यहाँ कन्वीनियंट रहेगा आपके लिए, आप कहीं भी रख सकते हैं। इसी प्रकार सीसीटीवी कैमरे जो लगते हैं, दुकानों में लगने लग गए कैमरे, तो उसका डीवीआर होता है, तो वो डीवीआर भी इस कोने को छोड़ के कहीं पे भी रख सकते हैं।
पानी की बॉटल आती है, पीने का पानी रखना होता है, उसके लिए कोशिश करें कि ये जो ईस्ट लिखा इस हिस्से में नहीं रखना है, इस जगह को छोड़ के आप कहीं पर भी पानी अपनी सुविधा अनुसार रख सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप इस तरीके से दुकान का वास्तु करते हैं साउथ वेस्ट फेसिंग शॉप का, तो निश्चित मानिए आपकी दुकान बहुत अच्छी चलेगी, आपको सफलता मिलेगी। और यदि आपकी दुकान नहीं चल रही है तो जो मैंने बताया खरा गलतियाँ की दुकान का तिरछापन या दुकान में कोई कोना बढ़ गया घट गया, तो देखिए कोई उसमें से कोई ख़राबी होगी, उसको ठीक कर लीजिए, आपकी दुकान चल पड़ेगी। वही खराबी होगी, कोई फर्श का लेवल देखिए तो आपको पता लग जाएगा। ठीक है, तो आप इस तरह करिएगा, आपको सफलता मिलेगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि kundli tv के दर्शकों को वीडियो पसंद आई होगी। यदि वास्तु संबंधी आपकी कोई समस्या है तो आप kundli tv पर मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।